दोस्तों एप्पल की स्मार्ट वॉच ने अब तक बहुत से लोगों की जान बचा दी है। इसके अंदर एक फीचर होता है ईसीजी, जिसको लोग काफ़ी ज़्यादा यूज़ कर देते हैं पहले से पहले डिटेक्ट करने के लिए कि अगर हमारे अंदर कुछ दिक्कत आ रही है हार्ट से रिलेटेड तो पता लग जाती है। ये electrocardiogram होता है, जैसा कि आपको हॉस्पिटल में जाके करवाना पड़ता है, वो आपकी वॉच ही कर रही है तो कितना बढ़िया हो जाता है। लेकिन इनके ऊपर अब पेटेंट का इशू आ चुका है, जो कि एक मेडिकल डिवाइस मेकर कंपनी है अलाइव कोर, उनके सीईओ priya abani ने डाला है। उन्होंने कहा है कि भैया इन्होंने हमारे पेटेंट का मिसयूज़ किया है, क्योंकि इससे पहले पता नहीं इन दोनों में क्या कोलैबोरेशन हो रखा था। इनकी एक और ब्रांड हुआ करती थी कार्डिया बैंड, जिस बैंड को ये एप्पल वॉच 4 के अंदर यूज़ कर लेते थे या फिर उससे पहले के डिवाइसेस में यूज़ कर लेते थे जो कि एप्पल बनाता था, तो उसके अंदर ईसीजी का फीचर में भी और भी ज़्यादा इंप्रूव हो जाता हो। तो इसको ये अपने बैंड को करीबन 200 यूएस डॉलर के अंदर बेचा करते थे। लेकिन एप्पल ने अपने ओएस के अंदर कुछ ऐसे चेंजेस किए जिससे कि ये इनकम्पैटिबल हो गया, जिसके बाद में इनकी सनक गई और इन्होंने एप्पल को कोर्ट में घसीट दिया। अब यहाँ पर ये डिमांड कर रहे हैं कि ये जो Apple Watch होती है ये बनती है चाइना के अंदर और उसके बाद में यूएस या बाकी कंट्री में जाती है। तो यहाँ पर कहा जा रहा है कि ये यूएस के अंदर बैन होनी चाहिए, इन पर बैन लगना चाहिए, ऐसी डिमांड है अब इस कंपनी की। अब यहीं पर दोस्तों एप्पल की बात हो रही है तो इस वक्त में एप्पल के 14 प्रो और 14 प्रो मैक्स के साथ में कुछ इशू हो रहा है। उसके अंदर कुछ हॉरिजॉन्टल लाइन आ रही है। कई सारे यूजर्स ने इसकी कंप्लेंट करी है रेडिट के ऊपर और एप्पल की एक खुद की कम्युनिटी है उसके ऊपर भी कई है। तो ऑनलाइन कई सारी कंप्लेंटें चल रही है इस वक्त में, और इसी वक्त में क्यों ये बल्कि पहले से ही चल रही है, जो कि इस वक्त में जाकर वायरल हुई है जब बहुत सारे यूज़र आ गए हैं कि भैया इसमें हॉरिजॉन्टल लाइन का कुछ इशू आ रहा है। हालांकि इनको रिप्लेसमेंट मिल ही जाएगी, क्योंकि एप्पल बड़ा बढ़िया है इस काम में कि अगर यूज़र को दिक्कत आई पहले साल तो वो पूरा रिप्लेस करके देता है सेट। दोस्तों आपको मालूम है ई कॉमर्स की वजह से जो ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं हम, उसकी वजह से अब तक पचास हज़ार मोबाइल स्टोर्स बंद हो चुके हैं इंडिया के अंदर, और इसको इलीगल प्रैक्टिस बताया है जो भी ये फॉरेन ई कॉमर्स फर्म कर रहे हैं confederation of all India traders के मुताबिक। और यहाँ पर कहा जा रहा है कि इनकी प्रैक्टिस के अंदर ये किया जाता है कि ये कैशबैक का ऑफर दे देते हैं, काफ़ी ज़्यादा डिस्काउंट दे देते हैं, सस्ता मोबाइल पकड़ा देते हैं ताकि बंदा अट्रैक्ट हो जाए। मतलब इस तरीके की प्राइसिंग शुरू शुरू में रख देते हैं, उसके बाद में चाहे बढ़ा दें, लेकिन शुरू में ही अट्रैक्ट कर लेते हैं, जिसकी वजह से आज इंडिया के अंदर पचास हज़ार शॉप्स ख़त्म हो चुकी हैं मोबाइल की। लेकिन देखो जो कस्टमर है इसमें उसी का फ़ायदा है भाई, उसको सस्ते में चीज़ें मिल रही है। अब तुम कुछ भी कहो कि ये शॉप्स बंद हो रही हैं या हो रही हैं, वो उनकी गलती है कि वो वो प्राइस क्यों नहीं दे पाए जो कि ऑनलाइन मिल रहा था, या फिर मतलब कुछ तो करना चाहिए था उनको इनसे फाइट करने के लिए। दोस्तों आजकल ऑनलाइन इतनी ज़्यादा वेबसाइट हो चुकी हैं, इतनी ज़्यादा सर्विसेज हो चुकी हैं कि वहाँ पर हम अपने अलग अलग यूज़र नेम, अलग अलग पासवर्ड वगैरह तो रख लेते हैं, लेकिन दिमाग में याद रहे वो कह नहीं सकते। तो इसके लिए लोग पासवर्ड मैनेजर का यूज़ करते हैं। यहाँ पर एक लास्ट पास भी एक पासवर्ड मैनेजर है जो कि आपकी इंफॉर्मेशन को सिक्योर रखता है, आपके यूज़र नेम और पासवर्ड को, लेकिन वो ही हैक हो चुका है। यहाँ पर किसी डेवलपर के अकाउंट को ही हैक कर लिया गया था और उससे एक्सेस कर लिया गया सारे के सारे यूज़र्स का डेटा। यहाँ पर नेम, उनका last name, billing address, email, telephone number, IP address और बहुत सी चीज़ें चली गई हैं उन्हीं के साथ में, और इंक्लूडिंग वो पासवर्ड जो कि वो सेव कर रखा है। हालांकि वो इनक्रिप्टेड फॉर्म में यहाँ पर 256 बिट्स का इनक्रिप्शन लगा हुआ है, तो इतनी ज़्यादा चिंता करने वाली बात नहीं है, ऐसा कंपनी का कहना है, क्योंकि इसको डिकोड करने के लिए, डिक्रिप्ट करने के लिए भी कई सारी कीज़ की ज़रूरत पड़ती है। तो हैकर ने ले लिया तो ले लिया, लेकिन हाँ आपके पासवर्ड का नहीं पता लगेगा, ऐसा तो इनका कहना है, लेकिन कांड हो चुका है। दोस्तों इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन पे कुछ दिक्कतें चल रही हैं। सोयूज स्पेसक्राफ्ट है जो कि रशिया का है, वो डॉक हो रखा है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के साथ में, लेकिन वहां पर इशू हो रहा है लीकेज का। यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये कूलेंट लीक कर रहा है, जिसकी वजह से ये अनसेफ है किसी भी क्रू को वहाँ से लेके आने के लिए। तो यहाँ पर रशिया प्लान कर रहा है कि एक रेस्क्यू शिप तैयार की जाए ताकि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन से अपने कॉस्मोनॉट को लेके आया जा सके। हालांकि ये स्पेस वॉक का प्लान कर रहे थे, लेकिन बाद में इन्होंने देखा कि यहाँ पर तो कुछ लीकेज हो रहा है, तो वो कूलेंट लीक हो रहा था। हालांकि इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के ऊपर लाइफ बोट मौजूद है जिससे कि चार एस्ट्रोनॉट की जान बचाई जा सकती है, और ऐसी वैसे दिक्कत वाली बात नहीं है क्योंकि दिक्कत इस स्पेसक्राफ्ट के अंदर ही है, लेकिन फिर भी रशिया प्लान कर रहा है कि रेस्क्यू शिप भेजी जाए अगर कोई इमरजेंसी पड़ती है तो। दोस्तों दिल्ली के अंदर से जेम कतरों की एक गैंग पकड़ी गई है जो कि मोबाइल पर्स वगैरह चुराते रहते थे। अलग अलग जगहों के तीन चार बंदे हैं जो कि एक गैंग बना के बैठे हुए थे, जिनका नाम रखा है उन्होंने मैसी गैंग, क्योंकि इसके अंदर जो बंदा है उसका भी नाम मैसी है और उसी ने अपनी गैंग का नाम मैसी गैंग रखा इस चोरी के लिए। तो यहाँ पर न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा वायरल हो रही थी कि मैसी जेब कतरा पकड़ा गया। तो यहाँ पर इनको पकड़ा कुछ इस तरीके से था कि ये थ्री व्हीलर के अंदर जा रहे थे, पुलिस को लगा कुछ दिक्कत है क्योंकि चार बंदे बैठे हुए थे थ्री व्हीलर के अंदर और तीन अलाउड होते हैं, तो इनको पकड़ा गया। उसके बाद में जब इनकी चेकिंग हुई तो इनके पास से कई सारे मोबाइल मिले, जिसके बाद में मालूम चला कि इनकी तो गैंग है। दोस्तों वैसे तो मैं कभी किसी कॉन्सर्ट के अंदर गया नहीं हूँ, I hope आप भी नहीं गए होंगे, शायद एक आधा गया भी होगा, लेकिन इतने महंगे टिकट, चलो कॉन्सर्ट के जो पीछे खड़े रहते हैं उनके तो टिकट इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव नहीं होंगे, लेकिन आगे के टिकट जो कि टेबल वेबल के साथ होते हैं, यहाँ पर बादशाह का मुंबई के अंदर एक कॉन्सर्ट होने वाला है और न्यू ईयर तो आने वाला है, तो वहाँ पे टिकट इतने ज़्यादा एक्सपेंसिव हो रखे हैं, मतलब छः लाख का टिकट है, ढाई लाख का टिकट है, इतने महंगे महंगे टिकट, यकीन नहीं होता। दोस्तों पुणे के एक बंदे ने अपनी पूरी टीम के लिए एक ऑर्डर किया स्विगी पे से, जो कि इकहत्तर हज़ार रुपये का ऑर्डर था। दरअसल उसने बर्गर और फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह मंगाई थी अपनी टीम के लिए और इसका ऑर्डर करीबन इकहत्तर हज़ार रुपये का था। शायद इस बंदे को सैम बैंकमैन के बारे में मालूम नहीं है, जो कि आठ लाख रुपये एक टाइम के खाने पे खर्च कर देता था अपने स्टाफ के लिए, और आज वो कहीं का नहीं रहा है।